Hello friends, welcome to my channel Mahila Toofan. दोस्तों, आज की मेरी वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग और यूजफुल होने वाली, क्योंकि आज की मेरी वीडियो का टॉपिक है ज़बरदस्त stylish ladki kaise bane 2024 में, क्योंकि अब आने वाला है 2024। stylish kaise dikhe, look change कैसे करें, क्योंकि हर एक लड़की चाहती है कि बहन जी टाइप की ना दिखे, वो stylish दिखे। तो अगर आप stylish दिखना चाहती हैं तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए, वीडियो में शुरू से अंत तक बने रहिए। चलिए आज की वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज की मेरी पहले tips है हाई पोनी करें। कहने का मतलब है हेयर स्टाइल को लेके है कि हेयर स्टाइल लड़कियों को कैसा रखना चाहिए। तो सबसे पहले तो आप, तो होता है ना कि घर में हो तो कैसे भी पीछे जूरा कर लेते हो, तो ऐसा नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी तो आपकी उम्र है खूबसूरत दिखने की। इस उम्र में, युवावस्था में जीने के हैं चार दिन, जवानी के भी हैं चार दिन, तो इसमें आप खूबसूरत नहीं लगोगे तो कब लगोगे। इसलिए जब भी चोटी करो तो हाई पोनी करो और हेयर स्टाइल का खास ध्यान रखो। अब हेयर स्टाइल की मैं बात करूं तो बिल्कुल भी जूरा नहीं बनाना है, मम्मी वाला स्टाइल अभी से नहीं अपनाना है, ठीक है। अभी यंग हो तो हाई पोनी करें और हेयर स्टाइल से रिलेटिव जो भी चीज़ें मिलती हैं मार्केट में, जैसे हेयर पिन, हेयर बैंड, तो उसे आप यूज कर सकते हो, क्लचर और स्टाइलिस्ट आप अपने हिसाब से, आपकी लंबी हेयर है, बाल हैं, लंबे बाल हैं, खूबसूरत हैं, सिल्की हैं, तो उस हिसाब से आप चूज कर सकते हो। और जूरा भी अगर पार्टी में कभी बनाना हो और बांध के ऐसे घर में रहना चाहिए, लेकिन जूरा भी आपको हाई पोनी करना चाहिए, ऊपर की ओर करना चाहिए, इससे चेहरे का लुक अच्छा आता है। और अक्सर आप अगर जूरा करके रखते हो घर में तो उससे क्या होता है ना कि चमक आ जाती है, तो इसलिए आप कर सकते हो। लेकिन जूरा भी ऐसे करो जिससे कि आप मम्मी टाइप की ना लगो, यंग दिखो, खूबसूरत दिखो। तो आप हेयर स्टाइल से रिलेटिव बहुत सारी वीडियो को देख के जूरा बना सकते हो, हाई पोनी कर सकते हो, हेयर स्टाइल को अपना सकते हो। tips है कि यदि आप girls हो और अभी बहुत यंग हो, ठीक है, तो यदि आपकी एज बहुत कम है, जैसे तेरह से इक्कीस ईयर्स के बीच में हो, तो आपको बिंदी लगाना कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन आपको पसंद है आप लगाते हो तो छोटी बिंदी लगाएं। और, और अगर आपकी शादी हो चुकी है और लगाना ज़रूरी है तो भी आपको अपने फेस के अकॉर्डिंग आपको छोटी बिंदी ही लगाना चाहिए। अगर भरा भरा फेस है तब भी छोटी बिंदी लगाना चाहिए। जैसे होता है ना कि बहुत का फेस गोल मटोल होता है पूरा, मतलब आलू के पराठे की टाइप का कह सकते हैं, तो भी आपको छोटी ही बिंदी लगानी चाहिए। इससे क्या होता है कि आपकी एज जो है, आप यंग दिखते हो और उम्र जो है आपकी एज से कम लगती है। ऐसा नहीं है कि जो भी बिंदी मिल गया, जितने भी नंबर का मिल गया, किसी ने दे दिया, शादी ब्याह में बहुत ज़्यादा मिल जाता है तो कोई भी अप्लाई कर लो, ऐसा नहीं है।
आप छोटी बिंदी ही अप्लाई करो। तो ये चीज़ें आप ट्राई कर सकते हो, या बिंदी को नहीं भी लगा सकते हो, उसके प्लेस पे आप चंदन लगाया करो, कुमकुम लगाया करो, उस छोटा सा टीका करो, उसे कोई एलर्जी भी नहीं होगी, कोई दाग भी नहीं होगा। तो इस तरह से आप या बिना बिंदी लगाए भी अगर चलता है तो रह सकते हो, इससे आप बहुत ही फैशनेबल और स्टाइलिश दिखोगे। नेक्स्ट पॉइंट है जो कि जैसे कि आप हेयर स्टाइल की भी मैं बात करूं, क्योंकि फेस में ना जो हमारा हेयर है वो बहुत अच्छा रोल अदा करता है। जैसे कि जुल्फ़े जो है ना खूबसूरती के बहुत सारे उस पर शेर व शायरी हैं, तो जुल्फ़ों का बहुत ही खूबसूरत रोल है। तो जुल्फ़े आपकी कैसी होनी चाहिए? तो अगर आपका फेस बहुत पतला है तो आप सेंटर जो मांग कहते हैं, हिंदी में कहें तो बीच मांग जो कहते हैं, वो अप्लाई कर सकते हो, आप पे अच्छा लगेगा। और अगर चेहरा थोड़ा सा भरा भरा है तो ऐसे में आप साइड मांग करें और साइड मांग करें और उसके अलावे भी आपको साइड का जो बाल होता है उसे आप थोड़ा सा फेस की ओर रखें। इससे क्या होता है, खुले बाल, इससे क्या होता है ना कि फेस आपका थोड़ा सा छोटा और लुक बहुत चेंज हो जाता है फेस का और अच्छा लगता है। तो ये चीज़ें आप ट्राई करके देख सकते हो, क्योंकि हेयर स्टाइल भी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं और आप stylish दिखते हो। तो ये चीज़ें भी आप अप्लाई कर सकते हो। फोर पॉइंट से आपकी कुर्ती को लेके है, जैसे कि आपको यंग दिखना है तो आप जींस टॉप तो पहन ही सकते हो, और क्लोज नेक की कुर्ती पहने और फिटिंग वाली पहने, ठीक है। और ट्रेंड में जो अभी मार्केट में ट्रेंड में है वो एक दो कुर्ती आपके पास होनी चाहिए, ट्रेंड डिज़ाइन में जो भी ट्रेंडिंग में चल रहा हो, stylish कुर्ती पहने, बिना दुपट्टे वाली कुर्ती भी पहने, क्योंकि वो आजकल फैशन में है और अच्छा भी लगता है, तो आप ट्राई कर सकते हो। और ढीली ढाली अगर कुर्ती पहनते हो तो ऐसा लगता है ना कि आप अपने पे केयर नहीं कर रहे हो, आपकी लाइफ भी ढीली हो गई है। कहने का मतलब है कि बिल्कुल stylish नहीं लगते हो। तो घर पे तो आप ढीली ढाली पहन सकते हो, लेकिन घर से जब बाहर निकलो, ऐसे कोशिश करो कि घर पे भी कंफर्टेबल, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट नहीं, लेकिन फिटिंग वाली ड्रेस कुर्ती आपको सिलवानी चाहिए या लेनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरह से stylish दिख सकते हो। जो चीज़ें आपको करनी चाहिए, इसमें कोई भी आपको बहुत ज़्यादा मेहनत या पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप अपने बजट के अनुसार भी stylish कुर्ती ले सकते हो। फाइव tips है कि आपको दुपट्टा लेने का मन करता है या आप का घर का माहौल ऐसा है कि लोग चाहते हैं कि आप लो और जींस टॉप कम ही पहनते हो, तो जींस टॉप में भी आप हल्का फुल्का जो छोटा साइज़ का दुपट्टा आता है, स्टॉल भी जिसे कहते हैं, वो चीज़ें आप अप्लाई कर सकते हो, ले सकते हो स्टाइल से, जैसे कि टाई बांधते हैं उस तरह का स्टाइल से आप ले सकते हो। या आप दुपट्टा अगर लेते हो तो साइड लें, साइड दुपट्टा लें, उसे दो फोल्ड करके आप ले सकते हो, या गले में खुला करके लें।
जैसे कि बहुत सारी तेरे नाम फ़िल्म में जो हीरोइन है वो लेती है और बहुत सारे अपने जो फ़िल्म में हीरोइन को देखा होगा तो वो खुला गले में जो खुला करके दुपट्टा लेती हैं और बहुत अच्छा लगता है और साइड दुपट्टा भी अच्छा लगता है। इसमें आप बहुत ही स्टाइलिश दिखते हो, बहुत समझदार लगते हो। तो इस टाइप का जो स्कूल ड्रेस में जो दुपट्टा लेते हैं ना पिनअप करके, वो चीज़ें आपको नहीं लेना चाहिए। स्कूल में अगर चलता है तो आप ले सकते हो, लेकिन स्कूल से बाहर आप घर में हो या कहीं मार्केट में जा रहे हो तो थोड़ा सा स्टाइलिश आपको दिखना ही चाहिए, क्योंकि आजकल बहन जी टाइप की लड़की को कोई पसंद नहीं करता है। ऐसे संस्कारी हो, काम करने के लिए हमेशा तैयार रहते हो, ये सारी चीज़ें अच्छी है, लेकिन अच्छाई सिर्फ़ अच्छाई तक ही है। ऐसे जहाँ तक स्टाइलिश की बात है या आपको उस तरह उस नज़रिए से कोई देखे तो आपको खुद पे भी ध्यान देना चाहिए, जैसे तैसे नहीं रहना चाहिए। आपका भी स्टैंडर्ड थोड़ा हाई होना चाहिए और कि कोई कहे कि हाँ मुझे हाई फाई वाइफ चाहिए, है ना गाना, उसकी सैंडल भी हाई चाहिए, तो इस तरह का आपको भी बनना पड़ेगा, कोई आपको कम ना समझ ले, तो इसलिए स्टाइलिश बनना भी उतना ही ज़रूरी हो जाता है। सिक्स tips है कि जब भी बाहर आप घूमने जाओ या मार्केट जाओ या अपने दोस्तों के साथ जाओ, पिकनिक पे जाओ, अभी तो पिकनिक जाने का टाइम है, पार्टी वगैरह में भी जा रहे हो, तो स्लिम बैग लें, छोटा सा मतलब स्लिम बैग लें। बहुत बड़ा बैग लेने की ज़रूरत नहीं है जिसमें खाने पीने की सामान, बोतल और किताब कॉपी और बहुत सारी चीज़ें नहीं। अगर आपकी नई नई शादी हुई है या आपके बच्चे भी हो गए हैं तो भी आप मतलब कि बच्चों के लिए अलग बैग रेडी करो, ठीक है, और अपने लिए अलग। स्टाइलिश दिखना ही चाहिए आपको। ऐसा नहीं लगना चाहिए कि अब तो उम्र हो गया है तो चलो बड़ा सा बैग ले लेते हैं। तो आप महंगे लहंगे पहने हो, सूट पहने हो, अच्छे दिख रहे हो, सब बेकार हो जाता है। तो इस चीज़ का आप खास ध्यान रखो। tips है कि अब मैं फुटवेयर की बात करूँगी कि हील वाली जो स्टाइलिश सैंडल होती है उसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करो और आपके पास एक ब्लैक और एक वाइट शूज़ ज़रूर रखें। उसे आप जीन्स टॉप के साथ भी कैरी कर सकते हो, यहाँ तक कि आप साड़ी में भी पहन सकते हो और सूट कुर्ती में भी पहन सकते हो। तो इस तरह की आपको हील भी आपको जैसे कि एक सिंगल वाला जो होता है ना, वैसा नहीं लेना है आपको, मतलब अच्छे से देख के लेना है, या जुत्ती भी आप ट्राई कर सकते हो। तो इस तरह की चीज़ें आपको लेनी चाहिए और अपने फुटवेयर का भी ख्याल रखना चाहिए, वो भी आपके लुक में चार चांद लगाते हैं, ठीक है। नाइन tips है कि हुक वाले इयररिंग्स ना पहने, जो कानों की बालियां होती हैं ना खूबसूरत, तो आपका अगर कान का छेद थोड़ा सा बड़ा हो गया है तो आपको ये हुक वाले इयरिंग्स नहीं पहनना चाहिए, उसे दिखने लगते हैं तो पूरा बेकार लुक आता है, ठीक है। और अब फैशनेबल किया बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, तो वैसा आपको गलती नहीं करना है। और आपको कानों में हमेशा मतलब छोटे छोटे इयरिंग्स ही पहनने हैं, फेस के अकॉर्डिंग पहनने हैं। बड़ा फेस है तो पार्टी में कभी कभी यूज कर सकते हो, हमेशा नहीं, वो आपके कानों के लिए भी सही नहीं होता है। तो इस तरह से इस बात का भी आप खास ध्यान रखें। टेन tips है कि जब एक लिपस्टिक दिखे ना, या आपको किसी ने ऐसी लिपस्टिक दे दी, गिफ्ट कर दी जिसकी कलर आपको पसंद नहीं है, या वो बहुत लाइट कलर है जिसे लगाने से पता ही नहीं चलता है, तो ऐसे में आप एक चीज़ कर सकते हो कि दो लिपस्टिक को मतलब मिलाकर लगाओ, नया सेट कर लो, तैयार कर लो। तो इससे क्या होता है ना, एक नया लुक मिलता है और आपकी लिपस्टिक भी यूज में आ जाती है। तो आप ये भी एक नया स्टाइल में आप ट्राई कर सकते हैं। अगर आपके पास आउटलाइनर नहीं है तो आप काजल का भी यूज कर सकते हो। इलेवन tips है कि मल्टी कलर ज्वेलरी एक होनी चाहिए आपके पास, जिसे आप मतलब कानों की बालियां हो या गले का हार हो। ऐसे तो लड़कियों को ज्वेलरी लाइट ज्वेलरी ही पहननी चाहिए, लेकिन अगर आप कहीं शादी पार्टी में जाते हो तो एक मल्टी कलर का जो नेकलेस होता है वो आपके पास होना चाहिए। और स्टोन वाली अगर वाइट हो या गोल्डन हो ज्वेलरी तो आप किसी भी कुर्ती पे, लहंगे पे ट्राई कर सकती हो। तो इस तरह से आप यूज कर सकती हो और परचेज कर सकती हो। और अपने फेस के अकॉर्डिंग आपको या अपनी हाइट के अकॉर्डिंग आपको देखनी चाहिए कि किस टाइप की ज्वेलरी आप पे अच्छी लग रही है। क्योंकि पार्टी में मैं देखती हूँ कि बहुत सारी गर्ल्स हैं जो बड़ी बड़ी इयरिंग्स पहन लेती हैं, कानों की बालियाँ, और जो, जो बहुत हेवी भी होती है उनके कान में दर्द भी हो जाता है और कोई खास सुंदर भी नहीं लगती हैं। क्योंकि अगर आप टॉप पहने हो या अभी ब्लेजर पहने हो, जैकेट पहने हो, तो उसमें छोटी इयरिंग्स सोने की बालियां हो या ऐसे भी स्टोन की हो तो वो सिंपल बहुत अच्छा लगता है और आप बहुत डिसेंट लगते हो, स्टाइलिश भी लगते हो। तो वही चीज़ें आपको ट्राई करनी चाहिए। ट्वेल्व tips भी है कि अभी शादी के मौसम बहुत चल रहे हैं, तो अगर आप गले का हार पहनती हो और लहंगे पे मान लो, तो उसकी जो डोरी होती है ना उसे डबल वाले लो या चेंज करा लो। इससे क्या होता है ना कि वो करेंगे भी नहीं, और आप अगर डांस कर रहे हो या बहुत एक दो घंटे से ज़्यादा पार्टी में हो तो वो मतलब टूटेंगे भी नहीं और सेफ रहेंगे। और अगर चैन है तो उसे चेंज करा के उसमें भी डबल डोरी वाले आप पर लगवा सकते हो, तो इससे आपको सुविधा हो जाएगी। टिप्स है कि लिप बाम गालों पर लगाएं हल्की पिंक वाली शादियों में, इससे क्या होता है ना कि लुक बहुत अच्छा आता है।
और तुरंत आपका अगर स्किन बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं भी है, सांवले भी हो या गोरे हो, जैसी भी स्किन है, उसमें मतलब गालों में लगाते हो तो लुक बहुत प्यारा वाला आता है, क्यूट से दिखते हो, स्टाइलिश भी लगते हो। तो ये चीज़ें भी आप तुरंत अगर जाना है पार्टी में या तैयार होना है, डेट पे जाना है, किसी से मिलने पहली बार, तो लगा सकते हो। 14 tips बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। गीले बालों में आपको कंघा नहीं करना है, कंघी नहीं करना है। और जब बाल सूख जाए तो धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता 2-3 बार आपको बाल झाड़ने चाहिए, कंघी करने चाहिए, इससे बाल हेल्दी होते हैं, ठीक है। और दूसरी बात है कि बाल बांध कर जूरा रखने से और कभी-कभी बाल खोलने से क्या होता है ना कि शाइनिंग बढ़ जाती है, तो आप ये हेयर स्टाइल इस टाइप की अपना सकते हो। और हेयर ग्रोथ के लिए आपको आंवला खाना स्टार्ट कर देना है, आंवला खाएं और नारियल तेल में करी पत्ता 2-4 डाल के, या अभी आंवला मिल रहा है, मौसम है तो कट करके डाल के और उसे तेल में हल्का धीमी आंच में पका के उसके बाद ठंडा होने पे छान के बोतल में रख लो और उसे आप बालों में लगाया करो। और अगर सफ़ेद बाल होते हैं तो नारियल के तेल में नींबू, फ्रेश नींबू का जो रस होता है वो उसमें डालकर और मिलाकर बालों में लगाओ, क्योंकि बाल लड़कियों की खूबसूरती के लिए ना, स्टाइलिश दिखने के लिए, खूबसूरत दिखने के लिए बहुत ज़रूरी होता है, तो उनकी आपको केयर करनी है। और डेंड्रफ कभी बाल में रूसी नहीं होने देना है, उससे हेयर ग्रोथ रुक जाती है, बाल बढ़ते नहीं हैं और उसके बाद बहुत सारी उससे बालों की समस्याएं उत्पन्न होती हैं, ठीक है। तो हेल्दी हेयर नहीं रहते हैं। तो इन सब बातों का आपको खास ध्यान रखना है, जिससे कि आप खूबसूरत भी लगो, स्टाइलिश भी दिखो। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत। रखना अपना ध्यान।